नमस्कार, मैं हूं विपुल सिंह। स्वागत है आपका Money9 के prime time show MoneyTime में। यहां हम आपको बताते हैं बिजनेस, कॉर्पोरेट, पॉलिसी और Personal Finance से जुड़ी खबरें और इनसे आपके ऊपर पड़ने वाले असर को भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सफर। जुलाई में मूसलाधार बारिश के बाद अगस्त में सामान्य से कम बारिश होने का अनुमान है। आईएमडी का कहना है कि अगस्त में अल नीनो का असर गहरा सकता है। वहीं बैंक ऑफ बड़ौदा के आर्थिक अनुसंधान विभाग का कहना है कि अनियमित बारिश की वजह से इस साल खरीफ की बुआई कम होने का अनुमान है। इस वजह से निकट भविष्य में महंगाई बढ़ सकती है। पहले ही इस बार दालों की बुआई पिछले साल से कम है। कम बारिश से इनकी पैदावार घटने से कीमतों में और ज़्यादा इजाफा होगा। जून महीने में प्रमुख बुनियादी उद्योगों की वृद्धि दर सालाना आधार पर घटकर आठ दशमलव दो फीसद रही। कच्चा तेल, नेचुरल गैस और बिजली के उत्पादन में कमी आने से ये गिरावट आई है। जून दो हज़ार बाईस में प्रमुख उद्योगों की वृद्धि दर तेरह दशमलव एक फीसदी रही थी। बुनियादी उद्योगों की वृद्धि दर घटने से देश के निर्यात पर भी बुरा असर देखने को मिल सकता है। महिलाओं के लिए शुरू की गई महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना में अब तक चौदह लाख तिरासी हजार खाते खोले गए हैं। इन खातों में कुल आठ हजार छह सौ तीस करोड़ रुपए की रकम जमा हुई है। लड़कियों और महिलाओं के लिए सरकार ने इसी साल इस खास योजना को शुरू किया है। ये एक सीमित अवधि की योजना है। दो साल वाली इस योजना पर साढ़े सात फीसदी की दर से ब्याज मिलेगा। इस स्कीम में अधिकतम दो लाख रुपए जमा करने की अनुमति है। महिलाओं को बचत के लिए प्रोत्साहित करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। औद्योगिक श्रमिकों के लिए खुदरा महंगाई दर जून में बढ़कर पाँच दशमलव पाँच सात फीसद हो गई। मई में यह आंकड़ा चार दशमलव चार दो फीसद था। जून में खाद्य महंगाई भी बढ़कर छः फीसदी हो गई, जबकि मई में ये तीन दशमलव दो चार फीसद पर थी। खाद्य और पेय उत्पादों के समूह ने खुदरा महंगाई बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई है। इस दौरान चावल, आटा, गेहूं, तुअर दाल, मूंग दाल, मछली, चिकन, अंडा, सेब, केला, अदरक, हरी मिर्च, आलू, प्याज, टमाटर, जीरा, सुपारी, आयुर्वेदिक दवाओं, कैनवस जूते और कैजुअल कपड़ों के दाम बढ़े हैं। भारत के नागरिकों की प्रति व्यक्ति आय वित्त वर्ष दो हज़ार तीस तक सत्तर फीसद बढ़कर चार हज़ार डॉलर होने की संभावना है। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में ये दो हज़ार चार सौ पचास डॉलर प्रति व्यक्ति है। प्रति व्यक्ति आय बढ़ने से भारत की जीडीपी को भी बड़ा सपोर्ट मिलेगा। इस दौरान भारत में घरेलू उपयोग उद्योग भी तेजी से बढ़ेगा। भारत अमेरिका और चीन के बाद दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। इसका आकार पाँच लाख करोड़ डॉलर तक पहुंच जाएगा। अभी जापान तीसरे और जर्मनी चौथे स्थान पर है। भारत अभी दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है।
आठ से दस अगस्त को होने वाली द्विमासिक नीति समीक्षा बैठक में RBI लगातार तीसरी बार रेपो दर को यथावत रख सकता है। अर्थशास्त्रियों का कहना है कि घरेलू महंगाई दर अभी RBI के कंफर्ट जोन में बनी हुई है। अप्रैल और जून की बैठक में RBI ने रेपो दर में कोई बदलाव नहीं किया था। अर्थशास्त्रियों का यह भी अनुमान है कि आगे आने वाले महीनों में महंगाई बढ़ने के साथ रेपो दर में कुछ बढ़ोतरी का जोखिम दिख रहा है। सस्ता स्मार्टफोन लॉन्च करने के बाद अब रिलायंस ने सस्ता लैपटॉप लॉन्च किया है। रिलायंस ने छात्रों को ध्यान में रखते हुए जियो बुक को पेश किया है। इसकी बिक्री 5 अगस्त से रिलायंस रिटेल स्टोर पर शुरू की जाएगी। इसकी कीमत सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये होगी। जियो बुक के साथ सौ जीबी का क्लाउड स्टोरेज मिलेगा। रिलायंस बिना किसी अतिरिक्त लागत के एक साल तक क्लाउड स्टोरेज की सुविधा देगी। कंपनी का दावा है कि जियो बुक की बैटरी आठ घंटे का बैकअप देगी। इसमें एंटी ग्लेयर एचडी डिस्प्ले दिया गया है। इस महीने की शुरुआत में जियो ने जियो भारत फोन भी पेश किया था, जिसकी कीमत नौ सौ निन्यानवे रुपये है। सोमवार को घरेलू शेयर बाजार में फिर तेजी लौट आई है। वैश्विक बाजारों में मजबूत संकेतों के बीच रिलायंस इंडस्ट्रीज और टीसीएस में जमकर खरीदारी हुई। बीएसई सेंसेक्स तीन सौ सड़सठ अंक की बढ़त के साथ छियासठ हजार पाँच सौ सत्ताईस अंक पर बंद हुआ। एनएसई निफ्टी भी एक सौ सात अंक बढ़कर उन्नीस हजार सात सौ तिरपन अंक पर बंद हुआ। निफ्टी के 50 में से 35 शेयरों में तेजी रही। शेयर बाजार में आई तेजी की वजह से बीएसई पर लिस्टेड कंपनियों का मार्केट कैप रिकॉर्ड तीन सौ छह दशमलव छह छह लाख करोड़ रुपए के स्तर पर पहुंच गया। निवेशकों की संपत्ति भी ढाई लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा बढ़ी है। आपको शेयर बाजार में क्या करना चाहिए, इसके लिए आप हर रोज़ दोपहर एक बजे Money9 के खास शो हेलो Money9 के साथ जुड़ जाइए और आपके जो भी प्रश्न हैं आप अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। विदेशी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सरकार यात्रा पैकेज पर टैक्स कलेक्शन एट सोर्स यानी टीसीएस को कम करने पर विचार कर सकती है। भारत में विदेशी पर्यटन 2023 से 2032 तक ग्यारह दशमलव चार फीसद की वार्षिक दर से बढ़ने की संभावना है। फिक्की और नांगिया एंडरसन एलएलपी की इस रिपोर्ट में कुछ उपाय सुझाए गए हैं। इसमें टीसीएस को वापस लेना, अन्य देशों के साथ साझेदारी के अवसरों को बढ़ाना, एयरलाइंस के साथ समझौते और विदेशी जहाज़ों को भारतीय क्षेत्र में परिचालन की अनुमति देना शामिल है। बायजूस की घटना के बाद सरकार अब स्टार्टअप्स में कॉर्पोरेट गवर्नेंस की अनदेखी पर अब सख्त कदम उठाने जा रही है। सरकार की तरफ से नियुक्त एक समिति इस बारे में सख्त रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाने पर अपनी राय दे सकती है। सरकार स्टार्टअप के लिए अपने कारोबारी सुगमता और अनुपालन आधारित नियामक व्यवस्था सुनिश्चित करना चाहती है। सितंबर 2019 में गठित कंपनी कानून समिति स्टार्टअप के लिए नियमन व्यवस्था के विभिन्न पहलुओं पर विचार करेगी।
बीएफआईएस शेयरों में पैसा लगाने वालों को एक नया अवसर मिलना जा रहा है। फेड बैंक फाइनेंशियल सर्विसेज और जना स्मॉल फाइनेंस बैंक ने आईपीओ के लिए सेबी के पास दस्तावेज जमा कराए हैं। जना स्मॉल फाइनेंशियल बैंक आईपीओ से 575 करोड़ रुपए जुटाएगी, वहीं फेड बैंक की 1400 करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। आईपीओ बाजार में अच्छे निर्गम आने से खुदरा निवेशकों को बेहतर रिटर्न मिलेगा। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें। अब वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी नई खबरों और उनसे पड़ने वाले असर के साथ। आज का हमारा MoneyTime आपको कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें और अपनी राय से हमें अवश्य अवगत कराएं। अब मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन हाँ, अभी तक अगर आपने Money9 के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि Money9 के अब बहुत सारे एक्सक्लूसिव शोज़ Money9 ऐप पर ही उपलब्ध हैं। तो Money9 के ऐप को डाउनलोड कीजिए और वहाँ पे Money9 के साथ लगातार बने रहिए। मुझे इजाज़त दीजिए फिलहाल के लिए। नमस्कार, शुभ रात्रि, शब्बा खैर।